ओम श्री गुरुदेवाय नमो नमः। Shree Shivay नमस्तुभ्यम। रविवार को है गुरु पूर्णिमा। आप सभी जानते होंगे भगवान के बराबर ही गुरु देवता का स्थान हमारे जीवन में है। गुरु देवता की कृपा से ही हम भगवान को प्राप्त करते हैं और उन्हीं का दिया हुआ ज्ञान होता है जो हमें भक्ति मार्ग में प्रशस्त करता है। आप सभी को वीडियो में चने की दाल का श्रेष्ठ उपाय जो आप घर पर रहकर कर सकते हैं ताकि सभी देवी देवताओं की कृपा प्राप्त हो और परिवार में खुशियाँ मिले और साथ ही अन्य उपाय भी आपको बताने समझाने का प्रयत्न करूंगी, तो ध्यान से वीडियो में सुनिएगा और अंत तक बने रहिएगा। जैसे कि आप जानते होंगे यह दिन सबसे श्रेष्ठ दिनों के स्वरूप में है। अगर आप गुरुजी को अपने गुरु के स्वरूप में जानते हैं, उनके द्वारा ही प्रदत्त भक्ति से आप प्रभु के मार्ग पर प्रशस्त हो रहे हैं, तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर से हर हर महादेव लिख दीजिएगा। और बढ़ते हैं उपाय की तरफ। जैसा कि गुरुजी कहते हैं, एक बार गुरुजी से हिडम्बा ने पूछा कि जीवन में जब कलयुग में मनुष्य की मनोकामना पूर्ण न हो रही हो तो उन्हें क्या करना चाहिए। तब हिडिंबा को ज्ञान देते हुए गुरुदेव कहते हैं कि आप सभी को जब जीवन में आप हार रहे हों, संकट कष्ट पीड़ा में घिरे हों और हर तरफ से दुख पा रहे हों, तो आपको शिवलिंग पर सात अलग-अलग वृक्षों की पत्तियां जरूर से समर्पित करनी चाहिए। तो रविवार का सुंदर दिन है, आपके पास समय भी है और आप सभी विशेष तौर पर या तो महादेव के मंदिर में चले जाइए या घर पर ही आप मनकामेश्वर महादेव का नाम ले सकते हैं, बारह ज्योतिर्लिंग का स्मरण कर सकते हैं और यह श्रेष्ठ कार्य कर सकते हैं। रविवार का दिन है तो किसी भी पेड़ की सात पत्तियां तोड़कर लाइए। अलग-अलग वृक्ष हो सकते हैं, बेलपत्र हो सकता है, शमी हो सकता है, केले का पत्ता हो सकता है। कहने का अर्थ है कोई भी दिव्य सात पेड़ की पत्ती लेकर आ जाइए घर, और घर पर विराजमान जो शिवलिंग है ना, उस पर आप सभी को आवश्यक रूप से सात पत्तियां अपनी मनोकामना कहकर कि हे जो है प्रभु, आज गुरु पूर्णिमा के दिन मेरे भाग्य की रेखाओं को प्रबल करें और जीवन में आने वाली विपदा को दूर करें, ऐसी प्रार्थना करते हुए श्रेष्ठ और सरलतम कार्य आपको करना है। हमने बात कर ली प्रथम सरल से उपाय की जो चलते फिरते आप कर सकते हैं। दूसरा, ब्रह्म मुहूर्त में कोशिश करें आप उठ पाए, न उठ पाने की स्थिति में जब भी आप उठें अपनी कुंडली में सूर्य नारायण भगवान की स्थिति अच्छी बनाने के लिए आप सभी को अपने जल के लोटे में आवश्यक रूप से जो सूर्य नारायण भगवान को जल लेंगे ना, तांबे का लोटा लेंगे, उसमें आप सभी को आवश्यक रूप से लाल मिर्च के कुछ दाने डाल देते हैं, लाल फूल डाल देते हैं, कुमकुम डाल देते हैं और कुछ दाने अक्षत डाल देते हैं। तो गुरुजी कहते हैं शत्रु बाधा दूर होती है, धन की परेशानी दूर होती है और तांबे के लोटे में यह प्रयोग करना है आपको, और जीवन में आने वाली जो विपदा है उसका भी नाश होता है और परिवार में बरकत होती है और अद्भुत सुख आपको मिलता है। तो कोशिश करें जीवन में सब सुख प्राप्त करने के लिए आप जो है सूर्य नारायण भगवान को तांबे के लोटे से अर्घ जरूर से दें। उसके पश्चात यह तांबे का लोटा आपको धोना नहीं है, इसी से आप सभी को विशेष तौर पर आप सोमवार के दिन जल चढ़ाएं और शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल अपने साथ घर लाकर आचमन करते हैं, घर पर छिड़काव करते हैं, तो आपका रोग कष्ट जो है पीड़ा दुख तकलीफ कटती है और परिवार में बरकत आना शुरू हो जाती है। तो करके देखिएगा, सावन महीने का पूर्णिमा है, सावन का सोमवार है, यह उपाय भी आपके जीवन में खुशियां लाने का कार्य करेगा। तो दो सरल उपाय यह हो गए। बात कर लेते हैं चने की दाल का उपाय। शास्त्रों में कहा गया है जब भी साल भर में जो गुरु पूर्णिमा होती है ना, उस दिन जो आपके आध्यात्मिक गुरु हैं अगर उनसे मिल सके तो अत्यधिक शुभ है। नहीं मिल पाने की स्थिति में आप सभी अपने गुरु देवता के नाम का आपके जो कमाई है उसमें से थोड़ा सा हिस्सा निकालिए, ज़्यादा नहीं निकाल सकते कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा हिस्सा साल भर की कमाई से निकाल कर आप सभी उससे जो है पीले रंग की दाल, जैसे गुरु ग्रह का संबंध, गुरु देवता का संबंध जो है पीले रंग की चीज़ों से माना जाता है और यह शुभता में सहायक होती है। तो आप या तो पीले चने की दाल से बनी हुई अर्थात बेसन के बने हुए लड्डू या बेसन की दाल किसी गौशाला में दान कर कर आ सकते हैं या किसी भी श्री हरि विष्णु के मंदिर में दान कर कर आ सकते हैं, पीले लड्डू दान कर कर आ सकते हैं, कुल मिलाकर भोग लगा सकते हैं। आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य है। तो कुल मिलाकर आप बेसन इत्यादि या पीले रंग की बनी हुई वस्तु कोई ना कोई दान में जरूर से दीजिएगा इस गुरु पूर्णिमा के दिन। ऐसी मान्यता है, इससे परिवार में आने वाली विपदा दूर होती है और गुरु देवता की भी कृपा होती है और गुरु ग्रह कुंडली में मजबूत होता है। अगर आप अपने गुरुजन से मिल पा रहे हैं, आध्यात्मिक हो या सांसारिक हो, तो उनके चरणों में आप स्पर्श करें, उनसे आशीर्वाद लें। गुरु दीक्षा इत्यादि लेते हैं तो वह लीजिए और आवश्यक रूप से गुरु देवता को आप वस्त्र इत्यादि भेंट स्वरूप समर्पित करें। अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार आप सामग्री भेंट करें, परंतु उस भेंट में ज़्यादा से ज़्यादा पीले रंग की चीज़ों का आप चुनाव करें, उन्हें दान में दें। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होती है। कहा जाता है रोग कर्ज संकट पीड़ा से भी मुक्ति मिल जाती है। तो गुरु देवता को नमन कर कर आप सभी को आवश्यक रूप से इस गुरु पूर्णिमा के दिन यह चने की दाल का या चने की दाल से संबंधित वस्तु का उपाय करना चाहिए। ऐसी स्थिति है कि कहीं नहीं जा सकते तो किसी मंदिर प्रांगण में आप गौ माता को पीले लड्डू खिला सकते हैं, इससे भी बहुत अधिक सुख मिलता है, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। तो आप सभी को यह कार्य भी करके देखना है, लाभ आपको मिलेगा। सरल सा उपाय है, करिएगा, बहुत सुख इससे मिलता है। तो हमने बात की तीन सरल से उपाय की। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर करना ना भूलें। बढ़ते हैं अन्य सरल से उपाय की तरफ। जैसा कि गुरुजी ने कहा है, जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, संकट कष्ट बहुत अधिक आपको परेशान कर रहा है, तो अपने घर पर विराजमान शिवलिंग या महादेव के मंदिर में जाकर शिवलिंग में आप सभी को पीले चंदन से विशेष तौर पर ओम का निर्माण करना चाहिए। ठीक है, पीले चंदन से अपनी अनामिका उंगली से ओम का निर्माण शिवलिंग पर करें। शिवलिंग पर ओम का निर्माण करने के बाद आप सभी को चंद्रेश्वर महादेव का नाम लेकर उस ओम बने हुए स्थान पर ही एक बेलपत्र भी समर्पित कर देना है। इस उपाय को करते हुए अपनी मनोकामना बोलिएगा, चंद्रेश्वर महादेव का नाम बोलिएगा और अपनी मनोकामना जो कष्ट संकट पीड़ा है वह तो आपको कहने ही है। एक गोलबत्ती का घी का दीपक लगाकर जल चढ़ाकर अपने घर की तरफ आ जाइएगा। गुरुजी कहते हैं जो भी जल चढ़ाकर ओम बना देता है चंदन से और चंदन के ऊपर बेलपत्र समर्पित कर देता है, मनोकामना कहकर दीपक लगा देता है, उसके कष्ट संकट पीड़ा हमेशा के लिए खत्म होते हैं और बरकत होती है परिवार में। करके देखिएगा, लाभ मिलेगा और खुशियां बनी रहेंगी परिवार में। यह दिन कोई साधारण नहीं है। कहा जाता है गुरुदेवता का सानिध्य जिसे मिल गया, जिसने गुरु मंत्र का इस दिन जाप कर लिया और अपने जीवन में गुरुजी द्वारा कही गई बातों को धारण कर लिया, उसका जीवन स्वतः ही गुरुदेव की कृपा से, भगवान की कृपा से समृद्ध होता है। पूर्णिमा तिथि है, अपने आप में अद्भुत है। तो आप सभी कोशिश करें, आप चंद्रमौली भगवान का नाम लेकर यह वाला भी उपाय कर सकते हैं। जैसा कि गुरुजी ने कहा है, चंद्रमौली भगवान का नाम लेकर जो व्यक्ति बेलपत्र के ऊपर एक दाना चावल शिवलिंग पर समर्पित कर देता है, चंद्रमौली भगवान की कृपा से उसके घर में धन धान्य की कमी नहीं होती, माँ लक्ष्मी की कृपा होती है, बरकत होती है, खुशियाँ परिवार में बनी रहती हैं। जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट संकट पीड़ा परिवार में आपको परेशान कर रही है, तो आपको चंद्र जो है मौली भगवान का नाम लेकर एक बेलपत्र एक चावल का दाना पूर्णिमा तिथि का भाव करते हुए मनोकामना कहते हुए शिवलिंग पर समर्पित करना चाहिए। ऐसा न कर पाने की स्थिति में आप बेलपत्र नहीं तोड़ पा रहे हैं तो शिवलिंग के आसपास पड़ा हुआ निर्माल्य भी कई बार काम में लिया जा सकता है, उसे धोकर। तो कोई ना कोई श्रेष्ठ कार्य करिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा सफ़ेद रंग की चीज़ों का दान प्रयोग लाभ देता है। और खीर बनाकर इस दिन आप सभी भगवान जी के भोग लगाते हैं, माँ लक्ष्मी को भोग लगाते हैं, तो भी परिवार में समृद्धि आती है, ऐसा शास्त्र वर्णन कहता है। इस तरह से जानकारी थी। Shree Shivay नमस्ते।